हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, Bihar Police नई भर्ती को लेकर के एक बड़ी अपडेट आ रही है सामने। बात करें साथियों, कल मौका था बिहार सरकार के द्वारा जो नवनियुक्त सिपाही हैं उनको नियुक्ति पत्र गांधी मैदान में दिया गया, जिसमें तमाम बिहार के नेतागण, मंत्री, माननीय मुख्यमंत्री, माननीय उप मुख्यमंत्री, डीजीपी बिहार, तमाम लोग मौजूद थे और नियुक्ति पत्र को यहाँ पे दिया गया जो सफल अभ्यर्थी थे। और इसी बीच मुख्यमंत्री ने डीजीपी बिहार से ये पूछ लिया कि जो पदें खाली हैं Bihar Police में उसको आप लोग कब तक कंप्लीट कर रहे हैं। तो डीजीपी ने क्या कुछ कहा इसमें आगे हम लोग जानने वाले हैं। आ, सबसे पहले बात कर ले कि Bihar Police में अभी कितने पदों की आवश्यकता है। तो अभी बिहार में चौवालीस हज़ार जो पदें हैं वो खाली हैं, जिसको भरना बिहार सरकार को ज़रूरी है, क्योंकि जो राष्ट्रीय स्तर पे मानक है पुलिस और जनता के बीच का कि पर एक लाख जनता पे एक सौ साठ से एक सौ सत्तर पुलिसकर्मी होने चाहिए। अभी बिहार इस लक्ष्य की तरफ धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है और बिहार में अभी बात करें तो पर एक लाख जनता पर आपका 115 पुलिसकर्मी हो चुके हैं। लेकिन मुख्यमंत्री महोदय का मानना है कि इसको लक्ष्य को 160 से 170 तक पहुंचाना है, जिसके लिए चौवालीस हज़ार पदें जल्द ही जल्द भरी जानी चाहिए। तो इसके लिए अभी जो भर्ती आने वाली है इसमें पदों की बात करें तो बारह हज़ार प्लस पदें आएंगी, जो पहले चरण की भर्ती इसमें आएगी चौवालीस हज़ार में। तो आइए इस न्यूज़ को देखते हैं कि कब ये भर्ती आने वाली है और क्या आपको इसके लिए एलिजिबिलिटी होती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक कैंडिडेट को फीमेल अभ्यर्थी को माननीय मुख्यमंत्री यहाँ पे नियुक्ति पत्र दे रहे हैं, महिला कांस्टेबल को, और ये डीजीपी बिहार हैं, यहाँ पे मंत्री विजय चौधरी जी हैं। तो तमाम नेतागण और अधिकारी मौजूद थे और यहीं से जो खबर आ रही है नई भर्ती को लेकर के उसको हम लोग देखने वाले हैं। तो यहाँ पे तमाम आज जिस भी न्यूज़ आर्टिकल को देखिएगा वहाँ पे आपको ये न्यूज़ मिल जाएगा। सीएम ने दस हज़ार चार सौ उनसठ पुलिसकर्मियों को दिया नियुक्ति पत्र, चौवालीस हज़ार और होगी बहाली। इसको हम लोग विस्तार में देखेंगे। आगे और न्यूज़पेपर को देख लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे दैनिक भास्कर का आप लोग देखेंगे तो यहाँ भी दिया गया है एक सौ साठ से एक सौ सत्तर पुलिसकर्मी होंगे, सीएम ने बताया यहाँ पे, और चौवालीस हज़ार पदें खाली है। आगे न्यूज़ आर्टिकल को देखेंगे, ये देखेंगे साथियों तो ये आपका दैनिक जागरण है और यहाँ पे भी बोला गया चौवालीस हज़ार पुलिसकर्मियों की होगी नियुक्ति जल्द। इसके अलावा हिंदुस्तान पेपर का कटिंग भी आप लोग देख, तो यहाँ पे हिंदुस्तान में भी इस न्यूज़ को कवर किया गया है, Bihar Police में स्वीकृत चौवालीस हज़ार पदों पर बहाली जल्द। तो आइए इस भर्ती को समझने से पहले हम लोग जो पिछला भर्ती का क्या है प्रक्रिया, कैसे भर, कितने दिनों में कंप्लीट कर लिया जाता है, ये चीज़ जानेंगे और कितने पदों पर आई थी, ताकि आसानी से आपको ये जो अगला वैकेंसी आने वाली है इसको आप लोग समझ सकेंगे। तो यहाँ पे जो लास्ट भर्ती साथियों कंप्लीट की गई है चौरासी सौ पंद्रह पुलिस कांस्टेबल के लिए, ये भर्ती के लिए नोटिफिकेशन आपका ग्यारह नवंबर को 2020 में जारी किया गया था, लेकिन कोविड की वजह से इसमें थोड़ा लेट हो गया इस भर्ती को कंप्लीट करने में। और जैसा कि यहाँ पे आप लोगों को बता दें कि इसका जो एग्जामिनेशन है 2021 में लिया गया था, छः दिसंबर को यहाँ पे इसका परीक्षा फल यहाँ पे देख सकते हैं।
उसके बाद से इनका जो शारीरिक दक्षता पीईटी था ये चौबीस फरवरी से आयोजित किया गया था और ये आठ अप्रैल तक कंप्लीट कर लिया गया था। तो यहाँ पे चौरासी सौ पंद्रह पदों का भी फाइनली जो सिलेक्शन हो चुका है। इसके बाद जो बारह हज़ार पदों पे आने वाली भर्ती उसी का आप लोग इंतजार कर रहे हैं। इसके पहले की भर्ती की बात करें साथियों, यहाँ पे इसके पहले जो भर्ती आई थी तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों पर भर्ती आई थी, जिसका नोटिफिकेशन आपको चार दस दो हज़ार उन्नीस को प्रकाशित किया गया था। और इसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं साथियों कि ये भर्ती आपका ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों पे चार अक्टूबर 2019 में जारी किया गया था ऑनलाइन, और फॉर्म भरवाने के मात्र दो महीने के बाद ही इस एग्जाम को कंडक्ट कर लिया गया था। जनवरी में यहाँ पे बारह जनवरी एवं आठ जनवरी के बीच में आयोजित किया गया था और इसका जो रिजल्ट है आपका जून में जारी कर दिया गया था। और वहीं इसका जो पीटी की बात करें तो थोड़ा सा कोविड की वजह से ये लेट हो गया, ये भी हालांकि देख सकते हैं आप एग्जाम कितना कंडक्ट जल्दी कराया गया था, क्योंकि उस समय कोविड नहीं था। बीच में कोविड आने की वजह से ये दोनों भर्ती थोड़ा डिले हो गई थी। तो यहाँ पे दिसंबर में लास्ट 2020 में आयोजित किया गया था फिजिकल। और यहाँ पे बात करें साथियों तो ये भर्ती को कंप्लीट कर लिया गया, दोनों भर्ती कंप्लीट हो चुकी है। अब बात कर लेते हैं नई भर्ती की। तो यहाँ पे देखेंगे साथियों, Bihar Police में पब्लिक अनुपात बढ़ेगा, एक लाख की आबादी पर 160 से 170 पुलिसकर्मी होंगे। और ये सीएम महोदय ने कहा है यहाँ पे पुलिस में अब 27 परसेंट महिलाएं, इसे बढ़ाकर 35 परसेंट किया जाए सीएम। और यहाँ पे बात करें तो जो इस लक्ष्य को प्राप्त करना है पर एक लाख आबादी पर 160 से 170 पुलिसकर्मी होने चाहिए। इसके लिए 1.52 लाख पुलिसकर्मी में से 1.08 लाख भर्ती कर लिया गया है, यानी चवालीस हज़ार अभी पद और खाली हैं, जिसको मुख्यमंत्री महोदय ने बोला है कि जल्द से जल्द इसको कंप्लीट कीजिए। तो आइए इसको यहाँ पे देखेंगे हम लोग। तो देख सकते हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बिहार में अब एक लाख की आबादी पर 160 से 170 पुलिसकर्मी होंगे। 2010 में देश में एक लाख की आबादी पर 115 पुलिसकर्मी थे। इस हिसाब से बिहार में 1.52 लाख पुलिसकर्मी की आवश्यकता थी। एक लाख आठ हज़ार पुलिसकर्मी की बहाली हुई, अभी चवालीस हज़ार पुलिसकर्मी की बहाली होनी है। अब ये बुधवार को गांधी मैदान में पुलिसकर्मियों को नियुक्ति पत्र वितरण समारोह को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान दस हज़ार चार सौ उनसठ पुलिसकर्मियों को नियुक्ति पत्र दिया गया। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमने 2013 में पुलिस बल में महिलाओं के लिए 35 परसेंट आरक्षण का प्रावधान किया, अभी में 25 परसेंट महिलाएं हैं। इस नियुक्ति के बाद 27 परसेंट हो जाएगी, लेकिन इसका कम से कम 35 परसेंट तक करना है। मुख्यमंत्री ने महात्मा गांधी की प्रतिमा की तरफ इशारा करते हुए पुलिसकर्मियों से कहा कि राष्ट्रपति को नहीं भूलिएगा। तो इस प्रकार से इनका लक्ष्य है कि महिलाओं को भी खास करके ये इसमें 35 परसेंट तक पहुंचा देना इनका लक्ष्य पुलिसकर्मी में। और यहाँ पे देखेंगे जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है आपको नई भर्ती को लेकर के, तो यहाँ पे सीएस बोले हाँ जल्द बहाली कराएंगे। मुख्यमंत्री ने मुख्य सचिव सीएस से आमिर सुबहानी से पूछा सभी विभागों में रिक्त पदों पर बहाली जल्द कर देंगे ना? तो मुख्य सचिव बोले हाँ। फिर मुख्यमंत्री के निर्देश पर सचिव ने खड़े होकर कहा है रिक्त पदों पर बहाली जल्द करा देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कोई और नहीं, यहाँ पे जो बल्कि बिहार के मुख्य सचिव हैं आमिर सुबहानी जी, और मुख्यमंत्री ने इनको निर्देश दिया कि जल्द से जल्द इस भर्ती को आप लोग कंप्लीट कराइए। तो यहाँ पे देख सकते हैं नियुक्ति पत्र दे रहे हैं, ये डीजीपी बिहार हैं मुख्यमंत्री विजय चौधरी जी, और ये तेजस्वी यादव यहाँ पे, और ये नियुक्ति पत्र एक अभ्यर्थी को दे रहे हैं। तो ये जो भर्ती है साथियों, अब नोटिफिकेशन इसका कब तक आएगा, तो नोटिफिकेशन की बात कर ले तो ये नोटिफिकेशन आपको दिसंबर में आ, देखने को मिल जाएगा। उम्मीद है कि लास्ट दिसंबर तक ये मिल सकता है आपका, जो बारह हज़ार पदों पर बहाली होने वाली है। नवंबर में तो कम चांस है, लेकिन दिसंबर में आपको ये नोटिफिकेशन आ जाएगा बारह हज़ार पदों के लिए। अब इसके लिए साथियों आप लोग नोटिफिकेशन का इंतजार न करें, तैयारी में अभी से लगे रहें, चाहे वो रिटर्न हो या फिजिकल हो, दोनों के लिए तैयारी करते रहें आप लोग। जैसे कि पुराने कैंडिडेट को तो पता होगा, लेकिन जो नए कैंडिडेट पहली बार शामिल होने के लिए सोच रहे हैं तो उनको बता दें कि इसमें कम से कम आपका अठारह एज होगा, तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल होंगे। और किसी भी बोर्ड से, मान्यता प्राप्त बोर्ड से अगर आप ट्वेल्थ किए हैं किसी भी सब्जेक्ट से, तो बिल्कुल आप लोग इसके लिए एलिजिबल होंगे। और वहीं हाइट की बात करें तो बी सी टू और जनरल के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होता है, और वहीं E B C S C S T के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर होता है। और ऑल फीमेल कैटेगरी जो होती हैं महिलाएं, किसी भी कैटेगरी से एक सौ संतावन सेंटीमीटर हाइट उनकी मांगी जाती है यहाँ पे। तो इन सारी एलिजिबिलिटी को आप लोग पूरा करते हैं तो ये भर्ती के लिए एलिजिबल है। और ये भर्ती जल्द ही दिसंबर में आपको देखने को मिल जाएगी। और इसमें पदों की संख्या इस बार सबसे ज़्यादा बारह हज़ार प्लस पद आ रहे हैं, तो बिल्कुल आप लोग तैयारी में लगे रहें और नोटिफिकेशन आने के बाद आपको अपडेट कर दिया जाएगा। इसके लिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहें। मिलते हैं जल्द ही नए अपडेट में, तब तक के लिए चैनल बने रहें। धन्यवाद।